धगवन बाबा हनूमान जी को प्रथम प्रणाम मैं करता हूँ महांत्यागी बाबा जुहंदेल जी को भी प्रणाम मैं करता हूँ गोंड समाज की है ये कहानी देव को तुमें सुनाता हूँ या है घटना विजे पार की जेव को तुमें बताता हूँ जादु घोरों से परेशानती चंगीता बाई बताता हूँ चंगीता सोमलाल मडा भी इलिकी चची कहानी सुनाता हूँ जादु खोरों ने जादु हुटो ना करके संगीता बाई को मारने के लिए इलाज किया दुखी किया परिवारों को कभी बेल की जोडी मरती कभी गोदे की जोडी कभी घर का कोई सदश मरता कभी मरती ती पकरी पांच वर्सों से परिशान की स्यम को तुमें बताता हूँ संगीत बाई मडावी इनकी सची कहानी सुनाता हूँ फिर कई सारे पंडा पुजारी को सों लाल जी ने बुलवाया दस हजार रुपए खर्च किये और मुर्गा बकरा कटवाया दांतरिक वहले शम्शान घाट में मटन खाने को पहुंच गए हटी फेके दारू पी ए खाली बाटल फेक दी उसके बाद पंच कमेटी बैठाले बतलाता हूँ संगीत बाई मडावी इनकी सची कहानी सुनाता हूँ जादू खोर को बुलवाएं तब जादू खोर वहां पर आया महलाई हूँ दूसरा बाहर का है कमेटी को बतलाया ऐसा कहकर वहां से उटकर जादू खोर भाग गया फीचा की आ लोगों ने उसका फिर भी हात नहीं आया भाग गया जादू खोर वहां से चेव को तुमें बताता हूँ संगीता भाई मडावी इनकी सची कहानी सुनाता हूँ परमत माईक सेमक जों विजे पार में सिक चक है ना महरुप चन धांडे हैं उनका सेव को तुमें बताते हैं सिक चक बोले सो मलाल जिसे तुम ये सब कुछ छोड़ दो परमत माईक मार्ग अच्चा है तुम या मार्ग अपना लो सिक चक बोले सो मलाल से सब कुछ तुमें समझाता हूँ संगीत भाई मलावी इनकी सची कहानी सुनाता हूँ अच्चा अच्चा है सोमलाल मडावी बोले पता नहीं इस बारे में तुम भी हमारे साथ चलो जी कार्य करताज के पास में सिक चक और सोमलाल जी रामपुर जाने निकल पड़े सुक राम जी सीवन करे इनको जा करके बिंती करे सोमलाल बोले कारे करताजी को सब परेशानी बताता हूँ संगीता भाई मडावी इनकी चची कहानी सुनाता हूँ सुक राम जी ने सोमलाल से सारी बाते सून लई बाबा को प्रणाम करके बाबा की चर्चा चलने लगी चर्चा करते ही संगीता भाई को विजे पार में विस्तर के थोई भी मारती पाच साल से शक्ती मिली फिर बाबा से मन के मन बडबडा ने लगी बाबा का नाम बताता हूँ संगीता भाई मडावी इनकी सची कहानी सुनाता हूँ कार टीक करते ही लगी बाबा का चूँ पमसे रहाँ बाबा हनुमान जी मैं किसी को नहीं मानती ऐसा कहने लगी खटिया से उट करके मेरे को भूक लगी है कहने लगी खाना खाकर घर का सारा काम वो फिर से करने लगी रामपूर से सिखचक और सुमलाल जी आई पता का है संगीता भाई मलावी इनकी सची कहानी सुनाता हूँ सिखचक और सुमलाल जी घर में देख के द्रिश्च चकित हुए भगवान बाबा हनुमान जी ने ये कैसा चमतकार किये बाबा के चर्चा में ही सोमलाल जी को समाधानी मिली फिर दिन दिन के कारिय घणा के कारिय करता के हावाई को उची सात दिन के कारिय में बीमारी दूर बताता हूँ बीमारी से दुरुस्त हो गई संगित बाई बता हूँ बाबा हनुमान जी तेरी सदा ही जे बाबा हनुमान जी तेरी सदा ही जे बाबा है की कख़ए जवाए 1979 जी तेरी ए 1 분들्मा के का सरता ही?